दिल्ली आप विधायक दलकर नेता चुने जाने के बाद आतिशी ने पहली बार मीडिया से बात की आपको बता दे की अर्विंद केज़िवाल के पच छोड़ने के बाद वह दिल्ली की नई सीम होगी इस दोनान आतिशी ने कहा कि वे अर्विंद केज़िवाल को इसके लिए धन्यवाद देना चाहती है कि सीम केज़िवाल ने उन पर भरोसा किया वहीं उन्होंने केज़िवाल को अपना गुरू बताया और कहा कि वे सीम केज़िवाल के इस तीफे से दुखी है एक राज्य की मुख्यमंत्री बने। मैं एक सामान्य परिवार से आती हूं। शायद किसी और पार्टी में होती, तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती। लेकिन अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया, और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दिये। मैं खुश हूँ कि अर्विन केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है। लेकिन जितना सुख आज मेरे मन में है, आज इससे बहुत जादा दुख भी मेरे मन में है। दुख इसलिए कि दिल्ली के लोगप्रिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं। मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूँ, आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरस से, दिल्ली की दो करोड जनता की तरस से, कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विन केजरीवाल है। एक ऐसा आदमी जो अपनी IRS कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था। एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था। ऐसे आदमी पर, ऐसे इमानदार आदमी पर भार्तिय जनता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोप लगा है। उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा। आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी। अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगां कोई और मुख्यमंत्री होता, कोई और नेता होता, तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुक्यमंत्री की कुरसी पे बैठने के बारे होता। लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने वो किया, उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है। मैं जनता की अदालत में चाहूंगा। जब दिल्ली की जनता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुक्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। जब दिल्ली की जनता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुक्यमंत्री की कुरसी पे बैठूँगा। मुझे नहीं लगता कि हमें लोककंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केजरीवालजी ने देश के सामने रखा है दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं अर्विंद केजरीवाल जी के इस्तीफे से तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं और अपने बेटे अपने भाई अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं क्यों देखना चाहते हैं दिल्ली वाले अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्यमंतरी क्योंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली है उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ती मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजली मिलनी बंद हो जाएगी। अर्विंद केजरीवाल मुख्यमंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी। कि हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है। मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे। तो अगले कुछ महीने तक जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी। और अर्विंद केजरीवाल जी के मारत दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओंगी। मैं एक बार फिर अर्विंद केजरीवाल जी का धन्यवाद करती हूँ जो उन्होंने मुझे भरोसा दिखाया है। और मैं दिल्ली की लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूँगी। कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अर्विंद केजरीवाल जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाह रहे है।